वहिस्वा की बड़ी खवर संबस से जहाबर लव जहाद और मंदिल में नमाज को लेकर साध्वी प्राची का बड़ा बयान आया है 24 में ग्रिजी कारिकर में शिर्कत करने मौजी साध्वी प्राची ने लव जहाद के बढ़ते मामलों पर विवादित बयान देते हुए कहा कि लव जहादियों के लिए एड़ इस्पोर्ट सजा होनी चाहिए ना कोई अपिल ना कोई सुनवाई लव जहादियों को सिर्फ बिच और आहे पर फासिदों ताकि लव जहादी सिदे जन्नक जाकर 72 गुरों के दर्शन कर सके गत्रामे नंद मंदिर में मस्जित पढ़े जाने के मामले को सोची समझी शाजिस बताते हुए कहा कि कस्मीर में भी ऐसी ही साजिश के तहट मंदिरों में नमाज पढ़कर साढ़े चार लाख हिंदुओं को कश्मीर से बेघर कर दिया गया था ताधिर प्राचिन अयोग्या में श्री राम मंदिर मामले में विवादित बयानों के लिए ओवैसी पर भी निसाना साधा है साथ ही कहा कि श्री राम मंदिर के बाद मतरा और काशी के मंदिर भी हमें चाहिए जैसे हमें हम साड़े चार सु साल की जो लड़ाई लड़ी राम मंदिर के लिए राम मंदिर हमें मिला क्योंकि हमारा था हमारा ही है मैं शुरू से कहते हुए क्रेशन जनभूमी और बाबा विश्वनात ये भी हमें चाहिए बाबा विश्वनात जी हमारे हैं और भवान श्री क्रेश्ण जी जो मंदिर है इतिहास भी साक्षी है और प्रूफ सब हमारे पास मचरा को लेकर रिट भी दायर की गई है जी और लगतार आवाज उठ रही है आप क्या कोई है जेंडर तैयार किया हो इसके लिए हां रिट त महापर्वी इसी तरह से भवान श्री क्रेश्ण की जन भूमी पर भी जब हम जाते हैं तो बड़ा दुख होता है अनयासी मन भर आता है कि हम कैसे हिंदू है हमारे महान पूरूस हमारे भवान के मंदिरों पर मस्जिदे खड़ी है और हम मूख बधीर बन करके क्योंकि हम एक दायरे में समीधान का पालन करते हैं कानून का पालन करते हैं हम सारी बाते करते तो हमें राम जन भूमी की तरह से स्री क्रेश्ण जन भूमी और काशी भी सुना चाहिए लेकिन इसके बावजूत लगातार ऐसे खबरें सामने आ रही है कि ये संदीब जी पुजारी जी आपने बहुत अच्छा कोश्चन किया है और आज के परिप्रेक्ष में देख करके मैं भी हैरान हूं मंदिर में गुस्ते हैं नंद बाबाजी के मंदिर में बहुत प्यार से बात करते पुजारी जी से कोई उनको एजेंडर नहीं बताया जाता कि हम नमाज करने आप जाकर कि दूसरे गेट में जाकर नमाज दब कर लीट Cook और आपी के साथ इसपष्टी करन करते हैं क्याते हैं कि हमारा समय हो गया था नमाज दा करने था नमाज अदर करने का अगर समय हो गया थो तो नंद बाबाजी की मंदिर में गुषने की जरुरत नहीं थी ये एक सोची समझी साजिस है इसी तरशे काश्मीर के अंदर ये लोग प्यार से गुषते थे और फिर जवर्दस्ती की थी साड़े चार लाक हिंदों को बेघर किया यही परिणाम हुआ है आज मुझे बिलकुर मैं खुले आम जी नियूज पर कह रही हूँ इनकी सोची समझी साजिस है कोई इनका एजंडा है उसके तहट ये योजनबत तरीके से कारी कर रहे है इंगे खिलाब कारवाई जिससे पूरे दियस ने स्विकार्रे किया था लेकिन ओवेसी ने ये का था कि हम इस फैसले को नहीं मानते हम अपने ओलादों से भी कह करके जाएंगे कि वो याद रखें यहां स्रीराम मंदिर नहीं था यहां बावरी मस्जित थी इस बियान को ल नहीं क्लादों को क्या बता करके जाओ गये शर्मानी चाहिए इस तरह कि देश के अंदर यह गंदी सनीते हिंदुस्थान के अंदर इस चाहिएлом थे कि इदेना चाहते देश को क्या बताना चाहते हैं बताइए अपनी पीड़े को कि हमने राम जेन भूमी को तोड़ करके बाबरी धाचा रखड़ा किया था और जब हिंदू सक्षम हुआ हिंदुस्तानी सक्षम हुए राम भक्त सक्षम हुए उनका कोट का फैसला है उन्होंने राम मंदिर बना दिया यह बताइए बाबर केम के रिष्टेदार है ओवे सिगें लब जिहाद इसमें बड़ा मुद्दा है और अभी मुक्यमंतिय युगतिया था कि लब जिहाद बड़ा देने वाले सुदर जाएं और एक बयान आया था इसको लेकर काफी विवाद भी हुआ था उन्होंने कहा था कि सुदर है बहुत तेजी के साथ बढ़ रहा और चरम पर पहुंच गया है इस समय पहले लव जिहाद बैलाया फुसलाया जाता था बच्चियों के स्कूल के सामने लव जिहादी खड़े होते थे कलावा तिलक और डबू पपू सोनू मोनू नाम बताते थे अब ये सरे आम खड़े होकर के नहीं लड़की को ब्लैक मेल करते हैं फिर उसका धरम परिवर्तन कराने के लिए जबरदस्ती करते हैं और जब वो बच्ची नहीं मानती तो निकिता जैसा हस्र होता है मेरे देश की बच्ची निकिता ना बन पाए हिंदुस्तान की बेटी सरहद पर सीमा करने वाली सीमा की रक्षा करने वाली बच्ची निकिता ना बन पाए वो देश की इंजिनियर बन सकती थी निकिता वो देश की हिंदुस्तान की सीमा की रक्षा करने वाली बच्ची बन सकती थी कोई और बच्ची ना बने इसलिए हमने मांग किया हिंदुस्तान में कड़े से कड़ा क सरे आम चोराय पर फासी की सजा हो यह हमारी मांग है और मैं तो मेलकी मोल्यों को भी कह रही हूं बड़े फत्वे जारी करते हैं ना मस्जिदों से कोई बात हो तलाक कवा है तो तुरंत पूरे देश में एक माहूल बनाया है मोदी जी के खिलाप इन लोगों ने मोल्यों ने स सिये का कानून सिये आया तो पूरे देश के अंदर इन्होंने एक माहूल बनाने की कोशिस की साहिन बाग खड़ा कर दिया साहिन बाग का परिणाम हुआ दिल्ली के दंगे मैं मोल्यों से भी गुजारिस कर रही हूं आईए हिंदुस्तान की बेटी को बचाने के लिए मुह देशित में राश्ठित में ये कारिय नहीं करेंगे ये केवल क्या करेंगे ये मोदी जी का विरोध करेंगे ये योगी जी का विरोध करेंगे